मध्यप्रदेश में भूमाफियाओं के खिलाफ हो रही कार्रवाई को लेकर INDORE में चंदन नगर थाना क्षेत्र में जाने वाले तीन माफियाओं के खिलाफ पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर गिरफ्तार किया। सभी भूमाफिया शहर के पूर्वी क्षेत्र में अवैध कॉलोनियों काटकर आम जनता की गाढ़ी कमाई लूट खसोट का काम कर रहे थे। पकड़ाए आरोपियों में एक बीजेपी का नेता भी शामिल है।
INDORE के चंदन नगर थाने पर पुलिस ने अवैध कॉलोनियों को काटकर उन्हें जनता को बेचने के मामले में चार प्रकरण दर्ज किए हैं। प्रकरण में पुलिस ने नेता गोविंद कुशवाहा, संजय दुबे और अश्विन दुबे को आरोपी बनाया है। बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट की बाउंड्री वालों से लगी जमीनों पर अवैध रूप से कॉलोनी काटी जाने की शिकायत मिल रही थी और लोगों को नोटरी पर प्लॉट बेचे जा रहे थे। जब प्रशासन और नगर निगम के अधिकारियों ने सख्ती से जांच पड़ताल की तो colony town and country planning की अनुमति और बिना कॉलोनाइजर लाइसेंस के कॉलोनी काटी जा रही है। निगम की टीम ने पंचनामा बनाने के साथ दस्तावेजों को फोटो लेकर अफसरों को अवैध कॉलोनियों के मामले में संज्ञान लेने को कहा गया। तो जांच के बाद पुलिस ने सभी आरोपियों को हिरासत में लेकर अन्य कॉलोनियों के बारे में भी पूछताछ की, जिससे कि शहर की कई अवैध कॉलोनियों का लेखा जोखा सामने आने की संभावना है।
तीन आरोपी कल पकड़े गए हैं जो एयरपोर्ट के आसपास की जो रिजर्व जो लैंड था उसमें उन्होंने अवैध कॉलोनियाँ काटी हैं। उसमें चार एफ I R Chandan Nagar थाने में दर्ज हुई हैं और ये अवैध भूमाफिया है जो सरकारी ज़मीन पर या दूसरों की ज़मीन पर कब्जे करके और नोटरी के आधार पर लोगों को अवैध कॉलोनी बना करके प्लॉट दे रहे थे और इन पर चार सौ बीस, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ और नगर पालिका अधिनियम की धाराओं के तहत कार्रवाई की गई।
Bureau report, Dabang news.